कहते हैं स्वतंत्रता मुफ्त में नहीं मिलती है, इसके लिए जवान अपनी सर्वोच्च बलिदान देते हैं, शहादत देते हैं, तब जाकर के स्वतंत्रता नसीब होता है। आप सबों को kargil vijay diwas की शुभकामनाएं। आज हम इसी मुद्दे पर बात करेंगे और हम पूरी कहानी समझेंगे इसकी। हम यह भी देखेंगे कि आखिर पाकिस्तान कारगिल पर क्यों अटैक करना चाहता था, इसके पीछे की उसकी मकसद क्या है, भारतीय जवान किस तरह से जांबाजी से लड़े और किस तरह से अपने चेक पोस्ट को वापस हासिल किया। साथ ही यह भी समझेंगे कि भारत के नज़रिए से, सुरक्षा के दृष्टिकोण से यह कितना महत्वपूर्ण हो जाता है। तो kargil vijay diwas आज हमारा मुद्दा रहने वाला है, क्योंकि आज kargil vijay diwas को हम लोग सेलिब्रेट भी किया करते हैं। भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह आज सेलिब्रेट करते हुए इसे अपना एक बेहद महत्वपूर्ण बयान देते हैं। देखिए, उन्होंने आज कुछ बातें कही है जो भारत के सुरक्षा के नज़रिए से और अंतर्राष्ट्रीय संबंध के नज़रिए से भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। उन्होंने कहा कि उस समय तो हम एलओसी पार नहीं किए थे, लेकिन यदि जरूरत पड़ेगा तो हम एलओसी पार करने से भी नहीं चुकेंगे। एलओसी कहने का मतलब है लाइन ऑफ कंट्रोल, जो कि भारत और पाकिस्तान की सीमा रेखा तय करता है। तो राजनाथ सिंह का कहना है कि जब कारगिल वार हुआ था उस वक्त हम उस तरफ नहीं गए थे, क्योंकि उस वक्त के जो तात्कालिक प्रधानमंत्री हुआ करते थे अटल बिहारी वाजपेयी, उन्होंने एयरफोर्स को सख्त निर्देश दिया था कि आप कार्रवाई कीजिए, लेकिन कारगिल के हिस्से पे, टाइगर हिल्स वाले हिस्से पे, लेकिन आप एलओसी को पार मत कीजिएगा। क्योंकि एयरफोर्स का पूरा प्लान था कि एलओसी के पार जाकर के इस टास्क को पूरा करना है। तो इस संदर्भ में यही राजनाथ सिंह कह रहे हैं कि उस समय हम तो नहीं गए, लेकिन जरूरत पड़ी तो उस वक्त भी हम एलओसी के पार जा सकते थे, अब भी जा सकते हैं और जरूरत पड़ी तो आगे भी हम जाएंगे। ये कहने का इनका तात्पर्य है। और इनका यह भी कहना है कि उस समय घटना हुआ था 1999 में, अगर आप अंतर्राष्ट्रीय संबंधों पर ध्यान रखते हैं, तात्कालिक प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी मैत्री संबंध बनाने के लिए लाहौर तक बस यात्रा से जाते हैं। यहाँ भारत से अपने साथ बहुत सारे महान हस्तियों को भी वो साथ ले जाते हैं और पाकिस्तान में जाकर के वो मित्रता का हाथ बढ़ाते हैं। वो कहते हैं कि दुश्मनी हमने बहुत कर ली, अब दोस्ती होनी चाहिए। लेकिन पाकिस्तान इसके कुछ ही दिन बाद भारत के पीठ पर छुरा घोंपता है और वहां घुसपैठ करता है कारगिल में। तो यही पूरी घटनाक्रम जो है राजनाथ सिंह याद दिलाना चाहते हैं। उन्होंने इस संबंध में आप देखेंगे एक ट्वीट भी किया है और भारत के जो वासी हैं उन्हें kargil vijay diwas की शुभकामनाएं भी दी है और कहा है कि आप विश्वास रखिए, हमारी जो सीमा रेखा है वो पूरी तरह से सुरक्षा के दृष्टिकोण से उस पर जवान तैनात है, वह सुरक्षित है। अब यहाँ पर kargil vijay diwas के संक्षेप में यहाँ समझ लीजिए कि 26 जुलाई 1999 को कारगिल पर हमने विजय प्राप्त कर लिया था और आज ही के दिन भारतीय सेना के कारगिल के युद्ध में पाकिस्तान को हरा दिया था।
सैनिकों के वीरता को याद करने के लिए हम प्रतिवर्ष 26 जुलाई को kargil vijay diwas के रूप में मनाते हैं। अपने महान सैनिक जिन्होंने हमारे लिए सर्वोच्च बलिदान दिया, उनकी याद में उन्हें सम्मान देने के लिए हर वर्ष ये किया जाता है। अब कारगिल की अवस्थिति को जरा समझ लेते हैं। देखिए, यह मैप आप देख रहे हैं, यह जम्मू कश्मीर का है। अच्छा, इस मैप में जम्मू कश्मीर और लद्दाख वाला भी हिस्सा है। 2019 में अनुच्छेद 370 के हटने के बाद और सेक्शन 35 ए 370 और 35 ए के हटने के बाद की स्थिति कुछ बदल गई है। उसमें आप जानते हैं 370 से कश्मीर से विशेष राज्य का एक जो दर्जा उसे दिया हुआ था वह भी उसे छीन लिया गया और साथ ही यहाँ दो अलग-अलग राज्यों में विभक्त कर दिया गया। एक हिस्सा जम्मू कश्मीर का बच गया, दूसरा लेह लद्दाख वाला हिस्सा बच गया है, ठीक है। लेकिन उस समय के हिसाब से देखते हैं तो वहां पर आप देखेंगे कारगिल जम्मू कश्मीर का ही हिस्सा हुआ करता था और ये जगह है कारगिल का, ठीक है। यहाँ पर एलओसी है, ये हिस्सा जो पड़ जाता है ये गिलगित बाल्टिस्तान का है। देखिए, है यह भारत का हिस्सा लेकिन पाकिस्तान का इस पर अवैध कब्जा है। वहीं अगर ये देखेंगे आप तो ये वाला हिस्सा जो है ये पीओके का है, पाक ऑक्युपाइड कश्मीर, इसे भी पीओके कहते हैं लेकिन गिलगित पाकिस्तान से इसे जानते हैं, ठीक है। यहाँ पर अवैध कब्जा पाकिस्तान का है, वैसे ये भारत का ही हिस्सा है। और इस हिस्से में देखेंगे तो ये सियाचिन वाला हिस्सा है। उन्नीस सौ बासठ के युद्ध के बाद यह चीन के हिस्से में चला गया, चीन का अवैध कब्जा है लेकिन भारत इसे अपना ही मानता है, ठीक है। तो यह जो पूरी तरह से एलओसी, ये लाइन जो आपको दिख रहा है, इसी के नजदीक कारगिल है और इसी पर पाकिस्तान अपना कब्जा करना चाहता था। इसके पीछे पाकिस्तान की क्या वजह थी इसे थोड़ा इस मैप में डिटेल से देख लीजिए। ये देखिए, लाइन ऑफ कंट्रोल है यानी कि एलओसी, ठीक है। अब यहां ये चीज है और ये कहां तक जाता है इस पर गौर करिए। ये जो एलओसी है यहां पर सियाचिन ग्लेशियर है, ठीक है। अब सियाचिन ग्लेशियर आप जानते हैं यहां पर जीवन जो है काफी कठिन है क्योंकि टेम्परेचर बहुत कम रहता है, माइनस फोर्टी माइनस फिफ्टी डिग्री तक सेल्सियस यहां पर चला जाता है, ठीक है। तो इस कंडीशन में यहां से जुड़ने का रास्ता बहुत कम है और यहां से सिंध नदी जाती है। पाकिस्तान चाहता था कि इस पर कब्जा कर ले और इसका कनेक्शन कर, कर दे। कनेक्शन इस हाईवे, ये हाईवे है, ठीक है, नेशनल हाईवे। तो नेशनल हाईवे कहां से कहां जुड़ता है, ये देखिए श्रीनगर से, ठीक है, जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर, एन एच वन ए कहते हैं इसे, ठीक है। तो श्रीनगर से ये हाईवे आता है और ये हाईवे कहां तक पहुंचता है, लेह तक, ठीक है। तो यही पाकिस्तान चाहता था कि इस जगह पर यदि हम अधिकार कर लेते हैं तो फिर भारत का क्या है, श्रीनगर से लेह तक कनेक्शन कट जाएगा। उसके बाद जो है लेह में और सियाचिन ग्लेशियर पे जो सेना है वहां पे राशन आपूर्ति की जो स्थिति है या वहां जो सैनिक हैं वहां पर आकस्मिक अगर आतंकवाद वहां होता है या घुसपैठ होता है तो सेना वहां नहीं पहुंच सकती है, भारतीय सेना। इसीलिए पाकिस्तान यहां पर अपना कंट्रोल करना चाहता था, इस हाईवे को ब्लॉक करना चाहता था और इसी के लिए घुसपैठ किया गया था। इसे डिटेल से देखिए, कारगिल युद्ध को अब हम समझते हैं और फिर इस मुद्दे को और डिटेल से देखते हैं। देखिए यहां पर होता क्या है कि बहुत सारे सैनिक जो यहाँ पोस्टिंग के लिए होते हैं, लेकिन जब ठंड का मौसम होता है तो दोनों ही देश के सेनाएं वापस चले जाते हैं, क्योंकि टेम्परेचर काफी कम हो जाता है। इसी का फायदा उठा करके पाकिस्तान ने घुसपैठ कर दिया था। 1999 तक यहाँ इंडियन Army की सिर्फ एक ब्रिगेड तैनात होती थी, क्योंकि उस वक्त यहाँ बहुत जरूरत महसूस नहीं किया गया था। 2500 सैनिकों से 300 किलोमीटर सीमा की सुरक्षा करना बेहद मुश्किल काम था। ये जोजिला आपको यहाँ नजर आ रहा होगा, तो जोजिला से लेह तक जो है 300 किलोमीटर एलओसी का एरिया पड़ता है। देखिए ये जोजिला पर गया और यह लेह, तो इस हिस्से में आपको यह नजर आ रहा होगा, ये वाला हिस्सा, तो ये तकरीबन यहीं पर कारगिल है। ये 300 किलोमीटर का एलओसी का एरिया है, ठीक है। अब यहाँ पर सुरक्षा करना 2500 सैनिक हैं तो बड़ा मुश्किल टास्क हो जाता था, क्योंकि मौसम भी बहुत खराब रहता है, मौसम साथ नहीं देता है, बर्फबारी बहुत उस समय हो जाता है, इसीलिए थोड़ा सा मुश्किल स्थिति यहाँ हो जाता है। तो इस वक्त क्या होता है, दोनों तरफ की सेनाएं, यहाँ पर पाकिस्तान की सेना भी भारत की सेना भी वहां से हट जाती है बर्फबारी जब होता है। लेकिन उस वक्त क्या हुआ कि यहाँ पर पाकिस्तानी सेना ने इसका फायदा उठाया बर्फ का और घुसपैठ किया यहाँ पर। उसके बाद की स्थिति देखिए, अब घुसपैठ किन किन इलाकों में एलओसी से होता है इसे यहाँ देखिए। जैसे कि यहाँ टाइगर हिल्स है तो यहाँ से एक घुसपैठ होता है, और जहां जहां ये रेड एरिया आपको दिख रहा है ना, रेड एरो दिख रहा है, इन सभी जगहों से पाकिस्तानी सेना के द्वारा घुसपैठ किया जाता है, ठीक है। इस नेशनल हाईवे पे, ये श्रीनगर से चलते हुए नेशनल हाईवे आता है लेह तक, यहाँ पर, और कारगिल यहाँ है, तो इन इन जगहों से यहाँ पर घुसपैठ किया जाता है। आप देखिए मुश्को हो गया या द्रास, द्रास भी बहुत फेमस जगह है तो इसे भी मैप पर आप देखिए। और कारगिल, बटालिक, तुर्कुक सेक्टर में जनवरी से अप्रैल 1999 के बीच घुसपैठ होता है, ठीक है। पाकिस्तान का प्लान जो मैंने पहले ही बताया था कि श्रीनगर से ले जाने वाले जो हाईवे है इसको कट करना है ताकि राशन पानी वहां तक लेह तक पहुंचाने के लिए बंद हो सके और सियाचिन तक। तो ये मसला था पाकिस्तान के मन में ये था। अब इसके पीछे की घटनाक्रम क्या होती है उसे समझिए। जैसा कि मैंने कहा कि बर्फबारी हुआ तो अक्टूबर से यहाँ तक मई का जो महीना होता है यहाँ बर्फबारी होता है, तो सेनाएं वापस चली जाती है। उसी दरमियान क्या होता है, 3 मई 1999 का दिन है। इस वक्त क्या होता है, एक व्यक्ति है जो चरवाहा है, उसका नाम है ताशी नामग्याल। यह व्यक्ति जो देखता है इसके जो कुछ जानवर होते हैं वह खो जाता है, तो अपने जानवर को ढूंढने के लिए अपने साथियों के साथ उस तरफ ये निकलता है, एलओसी की तरफ, ठीक है। जब ये दूरबीन से देखता है तो इसे पता चलता है कि कुछ लोग वर्दी पहने हुए कुछ मूवमेंट कर रहे हैं वहां पर, ठीक है। फिर ये नजदीक जाने की कोशिश करता है जितना करीब जा पड़ता है, और फिर ये समझ जाता है कि कुछ ना कुछ यहाँ गड़बड़ हो रहा है।
मामला गंभीर है, भारतीय सेना वहां है नहीं। फिर इसे समझ में आ जाता है कि घुसपैठ हुआ है। ये व्यक्ति यहां से देखते हैं, ये यहां से चलता है और जो भी नजदीकी चेक पोस्ट है इंडियन Army का, वहां ये पहुंचता है, इंफॉर्मेशन देता है कि जनाब ऐसा है कि मैंने यहां पर देखा है कि कुछ मूवमेंट हो रहा है, आप एक बार इसकी तहकीकात कर लीजिए। भारतीय सेना एक बहुत अच्छा काम करती है, उसने इस इंफॉर्मेशन पे गौर किया, ठीक है, और इसे चेक किया। जब सेना ने इसके इंफॉर्मेशन पे चेक किया तो पाया कि यह व्यक्ति सही बात कह रहा था। यहां पर समझिए, उसके बाद 15 मई, ठीक है, 3 मई को यह सूचना देता है। 15 मई, चूंकि अब देखिए आप कहेंगे समय था, चूंकि मौसम बहुत खराब रहता है तो उस स्थिति को समझने के लिए वक्त लगता है। 15 मई 1999 को कालिया और 5 सैनिक जो है काकसर सेक्टर की बजरंग पोस्ट में पेट्रोलिंग करने पहुंच जाते हैं। जब ये लोग पेट्रोलिंग करने पहुंचते हैं तो पहले से ही, चूंकि पाकिस्तान की सेना वहां पहले से घुसपैठ कर चुकी है, घात लगा के बैठी हुई है, इन्हें वह गिरफ्त में ले लेता है, मुठभेड़ इनके साथ होता है और इनको पाकिस्तान की सेना बंदी बना लेती है। उसके बाद यह बात भारतीय सैनिक तक तब तक इंफॉर्मेशन पहुंच चुका होता है। अब भारतीय सैनिक समझते हैं कि मामला यहां पर काफी गंभीर है, हम जितना आसान बात समझ रहे थे उतना नहीं है। और तब जाके भारतीय सैनिक को समझ में आता है कि यहां पर तो हर तरफ से घुसपैठ हुआ है, यानी कि बहुत वेल प्लान पाकिस्तान ने यह अटैक किया था। और यह अटैक दोस्तों इतना खतरनाक था कि यदि कारगिल पर पाकिस्तान पूरी तरह से कब्जा कर लेता तो निश्चित तौर पर इस हाईवे पर उसका कब्जा हो जाता और लेह लद्दाख का जो एरिया है और सियाचिन ग्लेशियर का जो एरिया है पूरी तरह से भारत के कब्जे से निकल जाता। तो उसके बाद भारत जो है सरकार प्लानिंग करती है और फिर इंडियन Army को टास्क मिलता है, अलग-अलग टास्क मिलता है। देखिए, एक तो है कि जो टाइगर हिल्स वाला हिस्सा है उसे लेना एक मकसद होता है। उसके बाद जो है यहां पर तीन पॉइंट देखिए, ये point five two eight seven होता है, point five two eight seven और पॉइंट फोर एट वन टू, ये दोनों जगह भी लेना होता है। चेक पोस्ट भारत लेता है, टाइगर हिल्स तो लेता ही, और साथ ही तोलोलिंग चोटी, यहां पर भी अवैध कब्जा कर चुका होता है पाकिस्तान। तो यहां पर अलग-अलग टीम बनाई जाती है भारतीय सेना के द्वारा। आप देख रहे हैं, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो अलग-अलग टीम बना करके यहां पर सबसे पहले जो है नेशनल हाईवे के सबसे नजदीकी चेक पोस्ट जो था वो तोलोलिंग चोटी था, तो वहां पर भारतीय सेना कब्जा कर लेती है। अब आगे टाइगर हिल्स की बारी आती है तो 17,410 फीट की ऊंचाई पर टाइगर हिल्स है, जो कि रणनीतिक रूप से बेहद कठिन था टाइगर हिल्स तक पहुंच पाना। हम अभी आपको बताएंगे भी। देखिए आगे टाइगर हिल्स का स्थिति यहां पर देखिए, देखिए यह जो है यहां पर पाकिस्तानी की फौजी यहां तक पहुंच चुके होते हैं। अब इसका लोकेशन देख लीजिए कि एडवांटेज इनको है पाकिस्तानी फौजियों को घुसपैठ करने का।
और यहाँ जो कारगिल सेक्टर का है टाइगर हिल्स है, ठीक है। तो ये 18,000 फीट की ऊंचाई है। अब यहाँ तक पहुंचना है भारतीय सैनिक को, तो इस स्थिति में जब भारत की सैनिक पहुंचेंगे तो यहाँ से अटैक करना पाकिस्तान की सेना है तो इसे आसान होगा अगर भारतीय सैनिक नीचे की तरफ है तो, ठीक है। यही यहाँ मुश्किलात आ रहे थे, इसलिए मुश्किल पड़ रहा था इस चीजों को लेकर के। अब यहाँ पर फिर टाइगर हिल्स पर लेकिन काफी मशक्कत करने के बाद भारत की सेना जो है 8 जुलाई 1999 को स्थिति सामान्य करते हुए और टाइगर हिल्स पर तिरंगा फहरा देती है। अब दो चेक पोस्ट और बचता है, point five two eight seven और पॉइंट फोर एट वन टू। यहां पर एक दिलचस्प स्थिति उत्पन्न हो जाता है, काफी लंबा संघर्ष यहाँ चलता है, लंबा मुठभेड़ चलता है। यहाँ जो सेना है भारत की रहती है वो काफी कम स्थिति में रहता है, कमजोर स्थिति में कह सकते हैं, और राशन पानी सेना का खत्म होते रहता है यहाँ पर। लेकिन सेना फिर भी, क्योंकि राशन पानी भी खत्म हो रहा है, गोला बारूद खत्म हो रहा है, लेकिन भारतीय सेना को एक स्पष्ट निर्देश था और भारतीय सेना के मन में ये जोश था कि किसी भी हाल में हमें अपने ये दो चेक पोस्ट को लेना है, नहीं तो हमारे लिए स्थिति बहुत विकट होने वाली है। क्योंकि इसका जैसे मैंने कहा लोकेशन इतना अच्छा मिल जाता फिर पाकिस्तान को कि वो जब चाहते वहां से अटैक कर सकते थे, भारत पर निगरानी रख सकते थे। इसलिए सेना ने बहुत बहादुरी से लड़ा और इस दोनों पॉइंट को भी फिर से हासिल कर लिया गया। अब यहां पर मसला समझिए कि टाइगर हिल्स को लेने के लिए जैसा कि मैंने कहा बहुत मशक्कत किया गया, बाकी पॉइंट्स को लेकर के भी आप ये प्रश्न करेंगे कि भारत की एयरफोर्स कहाँ थी, ठीक है। ये सबके मन में प्रश्न आता है जब भी 1999 की चर्चा आती है कारगिल युद्ध की, तो ये प्रश्न आता है। इसको लेकर के कुछ बातें हैं उसे हम समझते हैं। देखिए, इंडियन एयरफोर्स के पास 1985 में फ्रांस से खरीदे मिराज 2000 एयरक्राफ्ट था, ठीक है। अब इस एयरक्राफ्ट में जो बम लगता उसकी कीमत बहुत ज्यादा थी और उस समय के हिसाब से देखें तो एक बम की कीमत 2 करोड़ रुपया था। तो भारत सरकार नहीं चाहती थी कि उसे टाइगर हिल्स पे खर्च कर लिया जाए, क्योंकि सरकार को ऐसा लग रहा था कि ये युद्ध बहुत लंबा चलेगा, संभव है लाहौर के तरफ से अटैक हो, भारत के दूसरे सीमा से हो, या फिर संभव है जो ये पीओके के तरफ से अटैक हो। तो भारत सरकार चाह रही थी कि पाकिस्तान पे जब और अटैक करना पड़ेगा उसके लिए इस बम को हम बचा करके रखें, ठीक है। इसलिए सरकार उस वक्त इसे खर्च नहीं करना चाहती थी, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़ते हैं। उसी समय किया हुआ था एक समझौता हुआ था, किसके साथ? तो भारत का सदाबहार मित्र है इजराइल। तो इजराइल के साथ भारत का एक समझौता हुआ उन्नीस सौ संतानवे में हुआ था और इलेक्ट्रो ऑप्टिकल टारगेटिंग पॉड्स के लिए खरीदने के लिए एक डील हुई थी। तो उससे पहले समझ लीजिए एक बात, यहां पर यूएसए और ब्रिटेन के साथ भी एक समझौता हुआ था इसी पॉड्स को लेकर के, ठीक है। ये एक तरह का बम है। तो जब ये युद्ध हुआ तो भारत ने यूएस से कहा कि जनाब हमें वो जितना जल्दी आपसे समझौता हुआ था, ठीक है, हम रकम देने के लिए तैयार हैं, वो पॉड्स हमें दे दीजिए, ठीक है, ताकि हमारे लिए इस्तेमाल में आ जाए। लेकिन यूएस और यूके दोनों ने भारत को ये हथियार देने से साफ-साफ मना कर दिया।
अब भारत के हाथ पांव फूल गए कि अब इस स्थिति में हम क्या करें। हमारे पास ऐसे तगड़े बम नहीं थे जो फ्रांस से थोड़े बहुत हमने लिए थे मिराज 2000 में, उसकी कीमत इतना ज्यादा था और आगे युद्ध लंबा चल सकता था, हम उसे बिल्कुल भी खर्च नहीं कर सकते थे, उसे बचा के रखना हमारे लिए सुरक्षा के दृष्टिकोण से बहुत जरूरी था। उस वक्त भारत के लिए मसीहा बन के सामने आता है इजराइल, और इजराइल कहता है कि ठीक है, आप घबराइए न मत, जो समझौता हमारे साथ आपका हुआ था उन्नीस सौ संतानवे में इलेक्ट्रो ऑप्टिकल टारगेटिंग पॉड्स को लेकर के, हम जल्दी जल्दी उसका निर्माण करते हैं और आपको सप्लाई शुरू कर देते हैं। तो उसी युद्ध के दौरान इजराइल ने सप्लाई शुरू कर दिया इस बम का, और इसके वजह से फिर हमने क्या किया, हम एक अपर एज हमें मिल गया और हम वहां पर पाकिस्तान पे कार्रवाई कर पाए। इंडियन एयरफोर्स ने उसके अलावा यहां पर 1000 पाउंड्स का देसी बम भी बनाना शुरू किया। देखिए हमारे पास जुगाड़ सब चीज का है, ठीक है, तो हमने एक जुगाड़ टेक्नोलॉजी लगाया और इंडियन एयरफोर्स ने कहा कि हम कोशिश करते हैं 1000 पाउंड तक का देसी बम हम बना लिए थे, लेकिन देसी बम तो हमने बना लिया, लेकिन सच कहें तो एयरफोर्स के मन में भी ये था कि क्या ये सही टारगेट पर जाके गिरेगा कि नहीं, लोकेशन जो हम फिट करेंगे वहां अटैक कर पाएंगे कि नहीं, ये एक मन में डर जरूर बना हुआ था, लेकिन हमारे पास कोई और रास्ता भी नहीं था। तो 24 जून की सुबह दो मिराज 2000, वही जो फाइटर जेट है जो हमने फ्रांस से लिया था, ये वही जुगाड़ बम के साथ हम जो है टाइगर हिल के तरफ बढ़ चलता है अब एयरफोर्स, ठीक है। अब टाइगर जब हिल पे पहुंचता है तो वही जुगाड़ बम ए वन थाउजेंड पाउंड वाला हम टाइगर हिल पर अटैक करते हैं, वहां पर मतलब पाकिस्तान का जो बेस है उस पर। अब हमारे एयरफोर्स के जो जाबाज हैं उनका आप कौशल देखिए कि वो जुगाड़ बम जो था वो बिल्कुल सटीक लगता है उस पाकिस्तान के टारगेट पे, और पाकिस्तान का जो बेस होता है आर्मी का वह पूरी तरह से बर्बाद हो जाता है। और जैसा ही वो बर्बाद होता है उसके बाद पाकिस्तान के पांव उखड़ जाते हैं उस जगह पे। फिर पाकिस्तान जो है उसका बेस धज्जी उठता है और अब पाकिस्तान के लिए वहां टिक पाना मुश्किल हो जाता है। देखिए इस कंडीशन में दो लोग जो उस मिराज 2000 को चला रहे थे, जो उस फाइटर जेट को, उनका नाम था एयर मार्शल रघुनाथ नाम्बियार और air chief marshal A Y Tipnis. इन दोनों का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा था। ये दो व्यक्ति वो हैं जो उस टारगेट को, वो जुगाड़ बम वाले टारगेट को सही लोकेशन तक टाइगर हिल्स पर सही से टारगेट कर पाते हैं, इसीलिए इनको भी नमन है, इसका इनका काफी इन चीजों के लिए योगदान रहा है। अब कारगिल युद्ध जब हुआ तो पूरी घटनाक्रम हुई, उसमें क्या-क्या नफा नुकसान हुआ। देखिए कोई भी युद्ध होता है उसमें हम कुछ ना कुछ पाते हैं लेकिन बहुत कुछ खोते भी हैं, ठीक है। तो उनका एक मूल्यांकन युद्ध के बाद करना जरूरी हो जाता है ताकि जो भी नीति निर्माता हैं वो भविष्य में इससे सीख ले सके, ठीक है। अब यहां पर देखिए लगभग 11 हफ्ता तक ये युद्ध चलता है, इतना लंबा युद्ध चलता है। अगर 5-10 दिन भी युद्ध चल जाए और वो भी दो महाशक्ति के बीच, दो आपस के टक्कर के देशों भारत पाकिस्तान जैसा, तो दोनों की आर्थिक राजनीतिक स्थिति चरमरा जाएगी।
लेकिन जब 11 हफ्ता तक कोई युद्ध चल सकता है तो समझ सकते हैं क्या स्थिति रहा होगा। 527 भारतीय सैनिक इसमें शहीद हुए थे और इन्हीं की याद में आज हम kargil vijay diwas सेलिब्रेट करते हैं। यहाँ पर तीस हजार सैनिकों ने युद्ध में हिस्सा लिया था और 1628 भारतीय सैनिक घायल भी हो गए थे। ये तो भारत की स्थिति रही। पाकिस्तान के संदर्भ में अगर हम देखें तो सेना के बंकरों और खाइयों में 200 से ज्यादा पाकिस्तानी सैनिकों के शव मिले। ये वो सब हैं जो हमें प्राप्त हुआ था, ध्यान रखना। बहुत सारे डेड बॉडी हो सकता है जो पाकिस्तान की सेना थे वो वापस लेके भाग गया होगा, ठीक है। अब यहाँ पर इनकी क्षति कम होगी, जैसा कि मैंने कहा था कि लोकेशन के हिसाब से देखेंगे तो ये यहाँ पहुंचे हुए थे, ठीक है। अब टाइगर हिल यहाँ है और यहाँ पर ये बैठे हैं, तो इनके लिए आसान था, हम नीचे से गोली चलाते ऊपर से चलाते, जाहिर सी बात है हमारे सैनिक को लगता। तो यहाँ पर इनकी सेना कम डेथ हुआ था अगर इस हिसाब से देखें जो हमें मिला था, संभव है क्षति और भी ज्यादा होगा। लेकिन यहाँ पर एक चीज समझिए, ये जो 200 पाकिस्तानी सैनिकों का शव हमने बरामद किया तो हमने देखा कि उसके जेब में जो Army का डिटेल्स होता है, लोकेशन होता है, उसका मेस का जो चीजें होती है वो सब हमने पाया। तो उससे पुख्ती तौर पर तो ये बात साबित हो गया कि ये पाकिस्तान के सैनिक हैं। लेकिन पाकिस्तान सरकार ने इन सैनिकों को लेने से मना कर दिया। उन्होंने कहा कि ये हमारा है ही नहीं। और फिर उसके बाद केवल पांच शवों को उसने स्वीकार किया। पांच शवों में से एक व्यक्ति का नाम जिक्र करना बेहद जरूरी हो जाता है जो पाकिस्तान की सेना के नेतृत्व कर रहे थे, उनका नाम था कर्नल शेर खान। और शेर खान के संदर्भ में एक बात कही जाती है, देखिए कहते हैं कि भले ही दुश्मन हो लेकिन भारतीय सेना का दिल बहुत बड़ा है, ठीक है। भारतीय सेना अपनी उसी बड़प्पन का परिचय शेर खान के संदर्भ में भी देती है। और भारतीय सेना ने शेर खान का जो शव था उसके जेब में, वर्दी में एक नोट छोड़ दिया था और ये कहा था कि ये शख्स बहुत बहादुरी के साथ लड़ा और भारतीय सेना ने इसे नमन भी किया, इसके जो हौसला है उसको नमन किया। तो इसका सब पाकिस्तान ले लेता है, लेकिन बाकी जो उसके सैनिक होते हैं उनका सब लेने से मना कर देता है। शेर खान को जो पाकिस्तान का सर्वोच्च सैन्य पुरस्कार है निशान हैदर, उससे भी पाकिस्तान सरकार बाद में सम्मानित करती है। एक व्यक्ति इस पूरे कारगिल युद्ध के हमारे हीरो होते हैं जिनको हम कभी नहीं भूल सकते हैं, और उनका नाम है कैप्टन विक्रम बत्रा। इन पर एक मूवी भी हाल ही में आई थी, आप देखे भी होंगे, शेरशाह, ठीक है। तो इनका कुछ आप देख लीजिए, इनका एक फेवरेट लाइन हुआ करता था, ये दिल मांगे मोर। इनका ये कोड वर्ड था दरअसल, ठीक है, Army में कोड वर्ड होता है, वही इनका आगे चल के फेवरेट लाइन हुआ। और ये भी उसमें शहीद हो गए थे, कारगिल का युद्ध था उसमें शामिल थे, और ये उससे पहले ही दो साल पहले ही कमीशन हुए थे Army में, लेकिन उनको युद्ध में जाना पड़ा और बहुत बहादुरी के साथ लड़े। ये अपने मित्र के साथ बातचीत में कहा करते थे कि कोई ऐसा बुलेट बना ही नहीं है पाकिस्तान Army में जो मेरे सीने को छू जाए। अब इतने जांबाज अफसर थे, तभी तो कम सेना के साथ होने के बावजूद भी, रणनीतिक रूप से बहुत कमजोर होने के बावजूद भी भारत कारगिल युद्ध को जीत लेता है, तिरंगा लहराता है, ठीक है। और point four eight seven five और five one फोर ज़ीरो की चोटियों से दुश्मनों को खदेड़ने में इन्होंने अहम भूमिका निभाया था। और इसी दरमियान 7 जुलाई 1999 को इसी युद्ध में ये शहीद भी हो गए थे। सरकार ने इन्हें बाद में परमवीर चक्र से सम्मानित किया। तो ये थी कारगिल युद्ध की पूरी घटनाक्रम। निश्चित तौर पर हर भारतीय के लिए आज का दिन बहुत गौरव का दिन है कि निश्चित तौर पे भी मैं यहाँ पढ़ा रहा हूँ, आप अपने घर में मुस्कुरा रहे हैं, पढ़ रहे हैं, खेल रहे हैं, हम जहाँ भी हैं सुखी संपन्न हैं, तो कहीं न कहीं इन सैनिकों के बदौलत ही, क्योंकि ये अपना सब कुछ छोड़ करके सर्वोच्च न्यौछावर करके हमारे देश की सीमा रेखा की सुरक्षा करते हैं, ताकि जब जब कभी भी कोई विदेशी बर्बर हमारे देश की तरफ नापाक इरादे से देखें तो उसे माकूल जवाब दिया जा सके। तो साथियों, इसी मुद्दे पर एक प्रश्न है और प्रीलिम्स का स्तर का प्रश्न है जिसका जवाब मैं नहीं दिया करता हूं, तो आज के लेक्चर से ही है, जैसा कि हम करते आए हैं, आपको इसका जवाब देना है ऑपरेशन विजय के संदर्भ में। ऑपरेशन विजय निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? कारगिल युद्ध, भारत चीन युद्ध, वर्ष 1971 का भारत पाकिस्तान युद्ध, वर्ष 1948 का भारत पाकिस्तान युद्ध। ये चार विकल्प है, जो भी सही आपको लगे आप उसका चयन करके कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। आज के इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं, फिर किसी दूसरे मुद्दे के साथ आपसे मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए। Thank you.